कोलकाता के एक कॉलेज में ओनलाइन एड्मिशन की प्रक्रिया पर उस वक्त बवाल मच गया जब बी-ए में प्रवेश के लिए जारी पहली मेरिट लिस्ट में सबसे उपर बॉलिवूड एक्टरस सनी लियोनी का नाम दिया गया मामला कोलकाता के आशुतोष कॉलेज का है जहां बी-ए की एड्मिशन के लिए जारी की गई मेरिट लिस्ट में सबसे टॉप पर था सनी लियोनी का नाम ये merit list कॉलेज की वेबसाइट पर पोस्ट की गई थी वेबसाइट पर शेयर की गई सूची में नाम के साथ एप्लिकेशन आईडी और रोल नंबर भी थे लिस्ट में सनी को कक्षा बारहवी बोर्ड की परिक्षाओं में सर्वश्रेश्ट यानि की सभी सब्जेक्ट्स में फुल मार्क्स दिये गए थे ये merit list देखते ही देखते सोशल मीडिया पर वारल हो गई जिस पर खासा बवाल खड़ा हो गया इस बारे में कॉलेज के एक अधिकारी ने सफाई देते हुए कहा कि ये किसी की शरारत है उन्होंने कहा कि ये शरारत का काम है क्योंकि किसी ने जान बूच कर सनी लियोनी के नाम से घलत आवेदन भेज दिया हमने संबंधित विभाग से इसे सही करने के लिए कहा है हम इस घटना की जाँच भी करवाएंगे लेकिन इस मामले के सामने आने के बाद ओनलाइन एड्मीशन की प्रक्रिया पर सवाल उठने लगे हैं अमेरिका में कोरोना वारस वैक्सीन का उत्पादन शुरू कर दिया गया है राश्पती डॉनल्ड ट्रम्प ने रिपब्लिकन पार्टी के नैशनल कन्विंशन में कहा कि देश में तीन अलग-अलग वैक्सीन का ट्रायल अंतिम चरण में है हम इसका उत्पादन अडवांस में कर रहे हैं ताकि ट्रायल सफल रहने पर इन्हें जल्द से जल्द लोगों तक पहुँचाया जा सके उन्होंने कहा कि इस साल हमारे पास सुरक्षित और प्रभावी वैक्सीन उपलब्द होगी और हम कोरोना वाइरस को कुचल देंगे ट्रांप ने कहा कि कोई सोच नहीं सकता था कि जिस वैक्सीन को बनाने में सालों साल लग जाते हैं उसे हमने इतनी जल्दी तैयार कर लिया भारत में कोरोना के नए मरीजों का आंकड़ा रोज नए रिकॉर्ड बना रहा है पिछले 24 गंटे में देश में कोरोना के रिकॉर्ड 77,266 नए केस सामने आए हैं ये कोरोना के मामलों की अब तक की सबसे बड़ी उच्छाल है इसके पहले एक दिन में इतने कोरोना केस कभी नहीं आये थे इसके अलावा पिछले 24 गंटों में 1057 मरीजों ने इस महामारी के कारण जान गमा दी देश में कोरोना के कुल मामलों की संख्या अब 43,87,501 पहुँच गई है अभी 7,42,023 केस एक्टिव हैं जबकि 25,83,948 लोग ठीक हो चुके हैं कोरोना के कारण अब तक 61,529 लोगों की जान जा चुकी है रहत की बाद बस यह है कि रिकवरी रेट 76% से जादा हो गया है साथी मृत्य उदर गिरकर 1,82 फीजदी हो गई है इधर राजधानी दिल्ली में कोरोना एक बार फिर से सिर उठाता नजर आ रहा है गुरुवार को यहां कोरोना के 1,840 नए केस सामने आए जो अगस्त महिने का सबसे बड़ा अंकड़ा है इसके पहले बुधवार को 1693 और मंगलवार को 1,544 केस सामने आए थे दिल्ली में फिलहाल कोरोना वाइरस के 13,208 एक्टिव केस है भारती जंता पार्टी छोड़कर समाजवादी पार्टी में आये नेता आईपी सिंग ने गुरुवार को दिवंगद एक्टर सुषान सिंग राजपूत पर ऐसा ट्वीट कर दिया जिस पर बवाल हो गया गुरुवार रात को 9 बजकर 57 मिनट पर किये गए ट्वीट में उन्होंने लिखा सुषान्त नपुनसक था इसलिए उसने आत्महत्या की कायरों को समाज कभी माफ नहीं करता उनके इस ट्वीट का जबरदस्त विरोट शुरू हो गया देखते ही देखते वो ट्रोल हो गये लोगोंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उन्हें खुब खरी खोटी सुनाई ट्वीटर पर आईपी सिंग नपुनसक है ट्रेंड करने लगा कुछ देर बाद आईपी सिंग ने अपना ये ट्वीट डिलीट कर दिया आपको बता दें कि आईपी सिंग यूपी भाजपा के पूर्व प्रवक्ता है वो बीजेपी की उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं पिछले साल लोगसभा चुनाव के दौरान उन्होंने बीजेपी के ततकालिन राष्ट्री अध्यक्ष अमिट शाह को पत्र लिक कर लखनव से लोगसभा का टिकेट मांगा था और टिकेट ना मिलने पर वो पार्टी के खिलाफ बयानबाजी करने लगे थे जिसके बाद उन्हें बीजेपी से निकाल दिया गया था 2019 में ही उन्होंने समाजवादी पार्टी जॉइन कर ली थी करोनकाल में स्कूल की क्लासेज ऑनलाइन चल रही है और इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत उन बच्चों को हो रही है जो घरीब घरों से हैं और जिनके परिवार फोन का खर्चा नहीं उठा सकते तमिलाडो के मदुरई में कुछ शिक्षकों ने ऐसे बच्चों की मदद के लिए बड़ी पहल की मामला थ्यागर राजा स्कूल का है जहांकि शिक्षकों ने अपनी सैलरी से उन बच्चों के लिए फोन खरीदे हैं जो इसका खर्च नहीं उठा सकते ताकि उनकी ऑनलाइन पढ़ाई में कोई दिक्कत ना आए शिक्षक नहीं चाते थे कि कुरोना काल में वो घरीब बच्चे पढ़ाई में कहीं पीछे छूट जाए शिक्षकों के इस नेक काम की हर कोई तारीव कर रहा है सोशल मीडिया पर भी उन्हें खूब सराहा जा रह है